Welcome dear students, मैं ajaz laddan फिर से एक बार आपका वेलकम करता हूं, स्वागत करता हूं आपका अपना YouTube चैनल brilliant knowledge में। तो यहां पे हमारे सामने यह प्रश्न है, sehkarita ke mul tatw kya hai? आगे है राज्य के विकास में, यानी राज्य के विकास मतलब तरक्की में इसकी, इसकी मतलब सहकारिता की भूमिका मतलब उसका रोल का वर्णन करें। यानी पहला, इस प्रश्न के पहले भाग में हमें बताना है कि sehkarita ke mul tatw kya hai, ये बताना है। मूल मतलब मेन तत्व क्या है, मेन बात क्या है, सहकारिता होता किस लिए है, ये बताना है। इसके दूसरे प्रश्न में हमें ये बता देना है कि सहकारिता जो है राज्य के विकास में किस प्रकार अपना भूमिका अदा करता है, किस प्रकार अपना रोल देता है, इसको बता देना है। तो यहाँ पे जो आप सहकारिता देख रहे हैं ना, ये दो शब्द से बना है, सह प्लस कारिता। सह का मतलब होता है मिलजुल कर रहना, एक साथ रहना, मिलजुल कर रहना, और कारिता का मतलब होता है काम करना। तो सहकारिता का मतलब ये हुआ कि एक साथ काम करना, यानी जब कुछ लोग एक साथ मिलजुल कर कोई कार्य करते हैं, कोई काम करते हैं, उसी को हम लोग सहकारिता कहते हैं। ये जो मिलजुल कर काम करते हैं केवल रुपया कमाने के उद्देश्य से ही नहीं, केवल आर्थिक उद्देश्य को लेकर के ही नहीं, बल्कि एक दूसरे को मदद करने के लिए, एक दूसरे को बुरे वक्त में मदद करने के लिए भी लोग इस प्रकार के कार्य करते हैं, ताकि एक दूसरे के दुख के समय में, मुसीबत के समय में एक दूसरे का साथ दिया जाए। तो आइए इसके मूल तत्व को देखते हैं कि sehkarita ke mul tatw kya hai, सहकारिता में क्या-क्या बात होना चाहिए। तो यहाँ पे क्या है कि सहकारिता के तीन मूल तत्व निम्नलिखित है। इसके कितने मूल तत्व हैं? तीन मूल तत्व हैं। पहला देखिए, पहला क्या है, इसका पहला मूल तत्व देखिए, संगठन की सदस्यता स्वैच्छिक होती है। मतलब संगठन मतलब ये जो सहकारिता है इसके जो भी सदस्य बनेंगे, इसमें जो भी लोग मिलकर के एक साथ मिलजुल कर इसमें जो जो लोग कार्य करते हैं उसी को हम लोग सदस्य बोलेंगे। तो इसका जो सदस्य है वो स्वैच्छिक होता है, मतलब अपने इच्छा अनुसार होता है। स्वैच्छिक का मतलब अपना इच्छा अनुसार। तो इसका जो भी सदस्य होता है वो स्वैच्छिक, स्वैच्छिक आकर के इसका सदस्य बनता है। कोई जोर जबरदस्ती नहीं है कि जबरदस्ती किसी को ला करके इसका सदस्य बना दिया, ऐसा कोई बात नहीं। इच्छा के अनुसार जिसको बनना है बनिए, जिसको नहीं बनना है कोई बात नहीं, घर जाइए। इसका दूसरा देखिए, इसका दूसरा मूल तत्व है इसका प्रबंधन। प्रबंधन का मतलब इंतजाम एवं संचालन मतलब चलाना, मतलब इसका प्रबंधन एवं संचालन मतलब इंतजाम करने का काम या इसको चलाने का काम जनतांत्रिक आधार पर होती है। जनतांत्रिक आधार का मतलब ये हुआ, इसका जो, इसको जो चलाने का काम होता है इसमें सभी को बराबर अधिकार दिया जाता है। जन का मतलब होता है लोक, तांत्रिक का मतलब होता है तंत्र का मतलब व्यवस्था का, मतलब लोगों का व्यवस्था होगा, मतलब सबको समान अधिकार दिया जाता है। आगे है इसके, इसके सदस्य के बीच, यानी ये जो सहकारिता है इसके सदस्यों के बीच पूंजी, हैसियत अथवा किसी अन्य आधार पर कोई भेदभाव नहीं होता। मतलब ये हुआ कि इसमें जितने भी सदस्य हैं ना, उसमें से कोई अगर खूब अमीर भी है या कोई गरीब है तो उनके बीच भेदभाव नहीं होता है, यानी सबको बराबर समझा जाता है। आगे देखिए तीसरा में, इनके आर्थिक उद्देश्य में, यानी ये जो सहकारिता है इसमें कुछ लोग मिलजुल कर काम करते हैं और किस उद्देश्य से करते हैं? आर्थिक उद्देश्य से करते हैं। आर्थिक उद्देश्य मतलब हुआ अर्थ, आर्थिक मतलब होता है अर्थ का, तो आर्थिक उद्देश्य मतलब अर्थ का उद्देश्य, और अर्थ मतलब रुपया पैसा होता है। तो रुपया पैसा के उद्देश्य से ही सहकारिता में लोग मिलजुल कर काम करते हैं। तो इसमें पैसा कमाने के साथ साथ जो है नैतिक एवं सामाजिक तत्व भी शामिल रहते हैं। नैतिक और सामाजिक तत्व का मतलब ये हुआ कि जब सहकारिता के सदस्यों में से किसी पर कोई दुख या मुसीबत आता है तो एक दूसरे का साथ दिया जाता है, एक दूसरे का भलाई का भावना रहता है। यही चीज़ को हम नैतिक या सामाजिक तत्व भी कहेंगे। अब आगे इस प्रश्न का जो दूसरा भाग है उसको देख लेते हैं। राज्य के विकास में जो है, राज्य की तरक्की में सहकारिता का क्या भूमिका रोल है, आगे देखिए। भारत में खासकर ग्रामीण स्तर पर, ग्रामीण मतलब होता है ग्राम का और ग्राम मतलब होता है गांव, तो ग्रामीण स्तर मतलब गांव के स्तर पर, गांव के लेवल पर अगरबत्ती निर्माण, यानी अगरबत्ती को बनाना ही अगरबत्ती निर्माण, बीड़ी निर्माण मतलब बीड़ी को बनाना, क्योंकि निर्माण मतलब बनाना होता है, जूता निर्माण मतलब जूता को बनाना आदि महत्वपूर्ण रोजगार सहकारिता के सहयोग से चलाई जा रही है। यानी गांव में बहुत सारा कार्य जैसे अगरबत्ती निर्माण, बीड़ी निर्माण, जूता निर्माण, बहुत सारा कार्य ऐसा है जो सहकारिता के माध्यम से चलाया जाता है। यानी इन कार्यों को करने के लिए कुछ लोग मिलजुल कर कार्य करते हैं, क्योंकि जब किसी एक व्यक्ति के पास पूंजी नहीं होता है तो कुछ लोग साथ में मिल जाते हैं, इससे पूंजी भी मिल जाता है और स्वयं कारीगर के रूप में काम भी कर करके रोजगार को आगे बढ़ाते हैं।
आगे है, जिससे लोगों का आय, आय का मतलब होता है कमाई, बढ़ रहा है और बिहार के लोगों का जीवन स्तर, जीवन का जो लेवल है वो बेहतर हो रहा है। आगे है, ऐसे रोजगार के लिए, मतलब ऐसे रोजगार के लिए राज्य स्तरीय सहकारी ऋण उपलब्ध कराई जाती है। ऐसे रोजगार मतलब सहकारिता के माध्यम से जो रोजगार होता है उसके लिए राज्य स्तर पर जो सहकारी बैंक है वो ऋण उपलब्ध कराती है, लोन उपलब्ध कराती है। लास्ट में कह सकते हैं अतः राज्य के विकास में सहकारिता की भूमिका काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो इस प्रकार सहकारिता जो है राज्य के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है। तो यहाँ पे वीडियो समाप्त होता है। डिस्क्रिप्शन में और भी वीडियोस का लिंक है। धन्यवाद।